नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। मधुर आवाज किसको पसंद नहीं है साथियों? जब कोयल बोलती नहीं सबको मधुर लगती। वैसे ही आपकी कोई प्रशंसा करे, आपकी कोई बड़ाई करे तो आपको बहुत अच्छा लगता है। लेकिन एक बात कहना चाहता हूं साथियों, अपनी प्रशंसा सुनते समय एक बात पर विशेष ध्यान दीजिए कि ये प्रशंसा सही है या नहीं, सत्य है या नहीं। कभी-कभी लोग अपने निजी स्वार्थ के लिए झूठी प्रशंसा भी कर देते हैं और झूठी प्रशंसा अगर आपको मधुर लगे तो ये समझ लो कि अब आपको नुकसान होने वाला है। साथियों, अपने बच्चे किसको बुरे लगते हैं? हर बच्चा अपने माँ-बाप को अच्छा लगता है, चाहे वो गलत भी हो तब भी अच्छा लगता है। उसी तरह अपना किया हुआ कार्य प्रत्येक व्यक्ति को अच्छा लगता है। इसलिए प्रशंसा भी करनी है तो सच्ची प्रशंसा करो, यही सर्वश्रेष्ठ गुण है। नमो नारायण, नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, नवंबर 2022 का महीना नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से क्या संकेत दे रहा है, पुनः आपके सामने ये वीडियो लेकर हूं। आप सभी के लिए नक्षत्र गणना और ग्रह योगायोग के हिसाब से क्या कह रहा है नवंबर का महीना? क्या कामकाज को लेकर आगे बढ़ेंगे? क्या कुटुंब परिवार समाज में संतुलन रहेगा? क्या मनोबल मजबूत रहेगा? क्या आपकी यात्राएं लाभदायक रहेगी या फिर कष्ट है? भूमि भवन वाहन की प्राप्ति का योग है? क्या संतान पक्ष आपके लिए ठीक है? क्या एजुकेशन के क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी? क्या अनावश्यक बीमारियां आपका पीछा छोड़ेगी? कैसा रहेगा वैवाहिक जीवन? क्या आप दुर्घटनाओं से परेशान रहेंगे या दुर्घटनाओं से पीछा छूटेगा? क्या पिता का प्यार मिलेगा? धर्म में रुचि रहेगी? कामकाज नौकरी में सफलता मिलेगी या फिर उठापटक का संकेत है? क्या लाभ के अवसर मिलेंगे या फिर जूझना पड़ेगा हानि से? इन सब का लेखा जोखा लेकर पुनः आपके सामने हूं आपके अपने यूट्यूब के चैनल gurumantra with daati maharaj में। आइए सबसे पहले जानते हैं कि नवंबर के महीने में कब कब किन किन ग्रहों का राशि परिवर्तन हो रहा है। 16 नवंबर 2022 सूर्यदेव शाम सात बजकर पंद्रह मिनट पर अपनी मित्र राशि वृश्चिक में प्रवेश करेंगे। इस समय जब नवंबर का महीना प्रारंभ होगा तो चंद्रदेव मकर राशि में संचरण करें उस दिन, और चंद्रदेव का मासिक राशिफल में कोई प्रभाव नहीं रहता, इसलिए ज्यादा इस पर जानकारी मैं देता नहीं हूं। मंगलदेव वक्री अवस्था में मिथुन राशि में संचरण करेंगे और 13 नवंबर को वक्री अवस्था में राशि परिवर्तन कर वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। बुधदेव 26 अक्टूबर से तुला राशि में संचरण कर रहे हैं और 13 नवंबर को वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। वो बृहस्पतिदेव स्वराशि मीन वक्री अवस्था में संचरण कर रहे हैं। 23 नवंबर को बृहस्पतिदेव मार्गी होंगे। शुक्रदेव तुला राशि में संचरण कर रहे हैं। 11 नवंबर को वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। शनिदेव स्वराशि मकर में संचरण कर रहे हैं मार्गी अवस्था में। राहुदेव मेष राशि में और केतुदेव तुला राशि में। यह है इस महीने का ग्रह योगा योग। अब बात करते हैं इन ग्रह योगों का विभिन्न राशियों में संचरण से आपके ऊपर यानी वृषभ राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। वृषभ राशि वालों के लिए नवंबर का महीना नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से कैसे रहेगा? तो सबसे पहले बात करते हैं वृषभ राशि की राशि अधिपति शुक्र। शुक्रदेव सूर्यदेव बुधदेव केतुदेव के साथ तुला राशि छठे भाव में संचरण कर रहे हैं। शुक्रदेव सूर्यदेव के साथ नीच भंग राजयोग में संचरण कर रहे हैं। शुक्रदेव और बुधदेव का मिलन 11 नवंबर तक छठे भाव में लक्ष्मी नारायण योग बना रहा है। 11 नवंबर को शुक्रदेव राशि परिवर्तन करेंगे और वृश्चिक राशि में प्रवेश कर जाएंगे और 13 नवंबर को बुधदेव पुनः शुक्रदेव के साथ लक्ष्मी नारायण योग स्थापित करेंगे। तो वृषभ राशि वालों के लिए नवंबर का महीना लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। कामकाज, नौकरी, व्यवसाय को लेकर अच्छे अवसर मिलेंगे, लेकिन रिश्तों को लेकर थोड़ा सा सावधानी का संकेत दे रहा है। निजी रिश्तों को लेकर पवित्रता और पारदर्शिता रखना बहुत जरूरी है। थोड़ा सा खान पान पर ध्यान दें, दैनिक दिनचर्या नियमित रखें और दाम्पत्य जीवन में समझौतावादी नीति अपनाएंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। यह अलग बात है कि कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में सफलता के अच्छे अवसर मिलेंगे। शुक्रदेव आपको लाभ देंगे। यदि आप आयात और निर्यात का कोई कार्य करते हैं उसमें विशेष सफलता मिलेगी, धन कमाने के स्रोत बढ़ेंगे, लेकिन रिश्तों को लेकर और कार्यशैली को लेकर थोड़े से सावधान रहना पड़ेंगे। यदि धन कमाने के तरीका गलत हुए तो आपको नुकसान हो सकता है। लंबी लंबी दूरी की यात्रा का संकेत और यात्रा में लाभ मिलेगा। ये था वृश्चिक राशि की राशि अधिपति का शुक्रदेव का नवंबर के महीने में वृषभ राशि वालों के लिए संकेत। अब मैं बात सूर्यदेव की करूंगा कि सूर्यदेव वृषभ राशि वालों को नवंबर के महीने में क्या संकेत दे रहा है।
सूर्यदेव वृषभ राशि वालों के चतुर्थ भाव का स्वामी होकर छठे भाव तुला राशि में चतुर्युगी ग्रह योगायोग में संचरण कर रहा, बुधदेव, शुक्रदेव, केतुदेव के साथ। सोलह नवंबर को सूर्य देव वृश्चिक राशि में बुधदेव और शुक्रदेव के साथ संचरण करेंगे। सोलह नवंबर तक बुधदेव का और सूर्यदेव का ये संचरण कामकाज, कारोबार, नौकरी के हिसाब से वृषभ राशि वालों के लिए लाभ का संकेत है। कोर्ट कचहरी के मसले हल होंगे, कार्यस्थल पर वर्चस्व बढ़ेगा, कर्जों में कमी आएगी, लाभदायक जॉब परिवर्तन का संकेत, नौकरी के क्षेत्र में उत्तम लाभ के संकेत और सरकार से भी लाभ मिलेगा। तो सूर्यदेव का अनुकूल संकेत है। अब मैं बात करूंगा मंगलदेव। मंगलदेव बारहवें और सप्तम भाव के स्वामी होकर धन भाव यानी दूसरे भाव में मिथुन राशि में वक्री अवस्था में संचरण करें तो कामकाज को लेकर, व्यापार को लेकर, धन को लेकर परिश्रम, मेहनत, संघर्ष का पूर्ण लाभ प्राप्त होगा। अच्छी कार, लाभदायक कारोबारी यात्राएं होगी, धार्मिक यात्राओं का संकेत भी नजर आ रहा है। और पैसे टके को लेकर, कामकाज को लेकर, व्यवसाय को लेकर, नौकरी को लेकर मंगलदेव ठीक संकेत दे रहे हैं, परंतु वाणी और व्यवहार की प्रतिकूलता की वजह से परिवार में कलह का संकेत नजर आ रहा है। वाणी में यदि तलखी है, वाणी में संयम नहीं है, अकारण क्रोध की संभावना नजर आ रही है, इस दौरान परिवार में कलह हो सकता है, सावधानी बरतें। मंगलदेव तेरह नवंबर को वक्री अवस्था में राशि परिवर्तन करेंगे, वृषभ राशि लगन भाव से संचरण करेंगे। जब लगन भाव से संचरण करेंगे तो आत्मबल मजबूत होगा, मनो आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, कामकाज को लेकर आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, परंतु वैवाहिक जीवन को लेकर समझौतावादी नीति अपनानी पड़ेगी। अनावश्यक विवाद विवाद से बचे, थोड़ा सा खर्चों पर अंकुश रखे, निजी रिश्तों में विवाद नहीं हो, इस बात पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। और कोई साझेदारी का काम है तो साझेदार से मन मुटाव नहीं हो, थोड़ा सा देख लेना। वैसे भूमि, भवन, वाहन का लाभ का संकेत नजर आ रहा है, लेकिन लीगल मामले ठीक होने चाहिए, इस पर आपको गौर करना पड़ेगा। अब मैं बात बुधदेव की कर रहा हूं। बुधदेव दूसरे और पंचम भाव के स्वामी होकर सूर्यदेव, शुक्रदेव, केतु के साथ तेरह नवंबर तक छठे भाव में संचरण करेंगे। तेरह नवंबर के बाद वृश्चिक राशि सप्तम भाव में आ जाएंगे। बुध का यह संचरण वृषभ राशि वालों के लिए ठीक रहेगा, न ज्यादा हानि न ज्यादा नुकसान। बस ताते पाव पसारिए जाते लंबी चौड़, सीमाओं का ज्ञान रखना बहुत जरूरी। बात बृहस्पति देव की करते हैं। बृहस्पति देव अष्टम और ग्यारहवें भाव के स्वामी होकर ग्यारहवें भाव में स्वराशि मीन में वक्री अवस्था में संचरण कर तेईस नवंबर को बृहस्पति देव मार्गी हो जाएंगे। ग्यारहवें भाव में विराजमान बृहस्पति की पंचम दृष्टि तीसरे भाव पर है, तो स्वास्थ्य और पुरुषार्थ में वृद्धि होगी, कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होगा, धर्म कर्म में आस्था बढ़ेगी, चल और अचल संपत्ति की प्राप्ति के कारोबारी यात्राएं अच्छी रहेगी, छोटे भाई बहनों को सफलता मिलेगी। बात शनिदेव की करें कि नवंबर के महीने में वृषभ राशि वालों को शनिदेव क्या संकेत दे रहे हैं, तो शनिदेव वृषभ राशि वालों के लिए भाग्य स्थान और दसम भाव के स्वामी होकर नवम भाव में स्वराशि मकर में संचरण कर रहे, इस समय मार्गी अवस्था में है। शनिदेव अपने घर में विराजमान है, स्वराशि उनका अपना है, अपनी राशि में विराजमान है। तो कैरियर में सफलता मिलेगी, कामकाज के अच्छे अवसर मिलेंगे, राजनीति में सफलता मिलेगी, सामाजिक सरोकार बढ़ेगा, लेकिन थोड़ा धीरे धीरे काम होगा, काम रुकेगा कोई भी नहीं, भले देरी हो। आपको कारोबार में, कामकाज में, नौकरी में अच्छी सफलता मिले। बात राहुदेव की करें तो राहुदेव वृषभ राशि वालों के लिए बारहवें भाव में संचरण करें। मानसिक संतुलन को लेकर मैं बार बार चेता रहा हूं कि वृषभ राशि वालों को थोड़ा सा अपना अलाइनमेंट ठीक रखना चाहिए कामकाज का, संयम और धैर्य से काम करना है। लेकिन बारहवें भाव का राहु इस बात का भी संकेत है कि देश विदेश से जुड़े कार्य में लाभ के अच्छे संकेत मिले, एक्सपोर्ट इंपोर्ट में अच्छा मिलेगा। और कोई ऐसा काम रुका हुआ है जो वीजा है, कोई पेपर है, या आपका जो ग्रीन कार्ड वगैरह है, आप बाहर रहते हैं, तो उसमें भी लाभ ये जरूर देगा। बात केतुदेव की करें, केतुदेव छठे भाव में तुला राशि में संचरण करें। कामकाज और कारोबार को लेकर आप संतुष्ट रहेंगे। सास और पराक्रम में वृद्धि, नौकरी में अच्छे अवसर मिलेंगे। निजी संबंधों को लेकर थोड़ी सी सावधानी, अपनी सुनी सुनी बातों पर रिश्तों में तलखी नहीं है, इस बात पर ध्यान देना होगा। रिश्तों में पारदर्शिता बहुत जरूरी है, तो आपके लिए शुभ और अनुकूल रहेगा। ये था नौ के नौ ग्रहों का मोटा मोटा लग्न के आधार पर वृषभ राशि वालों का फलादेश। चलिए अब विस्तार से बात करते हैं कि वृषभ राशि वालों के लिए कामकाज, व्यवसाय, नौकरी, धन, शिक्षा, सामाजिक, पारिवारिक और स्वास्थ्य संबंधी परिस्थितियां नवंबर के महीने में कैसी रहेगी। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि पर आधारित और राशिफल सबके लिए है। सबसे पहले बात करूंगा युवा और विद्यार्थियों। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए यह महीना शिक्षा, कैरियर, कारोबार, नौकरी के हिसाब से अच्छा रहेगा। पढ़ाई में रुचि रहेगी, परीक्षा परिणाम अनुकूल रहेंगे, शिक्षा के क्षेत्र में खूब मेहनत करेंगे, कड़ी मेहनत और परिश्रम का लाभ मिलेगा। हाँ, ये बहुत जरूरी है कि इस समय अत्यधिक आत्मविश्वास से आपको बचना चाहिए। धैर्य और स्वयं से पढ़ाई में मेहनत करिए, परीक्षा परिणाम आपके पास अच्छे रहेंगे। पारिवारिक सदस्यों की तरफ से आपको प्रोत्साहन मिलेगा, स्वास्थ्य ठीक रहेगा। शिक्षकों की मेहनत का फल तोहफे के रूप में आपको अच्छे परीक्षा परिणाम के रूप में प्राप्त होगा। पारिवारिक मसले ठीक रहेंगे। हाँ, माता पिता के आज्ञा पर ध्यान दें, उनके चरण छुए, उनकी बात को सुने, क्योंकि नवंबर का महीना विद्यार्थियों और युवाओं के लिए अच्छा संकेत दे रहा है। युवाओं को अप्रत्याशित लाभ का संकेत मिला है, सामाजिक मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी। इस समय आप अपने अस्तित्व को असाधारण रूप से ऊंचाइयों पर ले जा सकते हैं। सबसे बड़ी बात है कि ये समय आपका है, थोड़ा सा संयम और धैर्य से काम करिए, सफलता आपका दामन चूमेगी। कठिन परिश्रम करने में लाभ भी उतना ही अच्छा मिलेगा। आध्यात्मिक बौद्धिक रुझान भी अच्छा रहेगा और आपका काबिलियत जो है उसकी तारीफ होगी। लेकिन मित्रों, इसके साथ साथ आपको ये भी एहसास होगा कि आपको भाग्य के साथ साथ परिश्रम और मेहनत पर भी विश्वास करना चाहिए। आपको नए लोगों से भेंट और मित्रता होगी जो कि आपके लिए लाभदायक रहेगी। किसी भी इंटरव्यू, प्रतियोगिता, प्रतियोगिता परीक्षा, विभागीय परीक्षा में मेहनत और परिश्रम का अच्छा फल प्राप्त होगा। नवंबर का महीना आपके लिए ठीक है, सफलता प्राप्त होगी। शादी विवाह संबंधी कार्य में सफलता मिलेगी, निजी संबंधों में सुधार होगा। बस अपनों से संबंध मधुर बनाकर रखना है। ये था युवा और विद्यार्थियों के लिए नवंबर का महीना। और मैं बात करूंगा कामकाज, कारोबार, कैरियर और आर्थिक स्थिति। कामकाज, कारोबार, कैरियर, आर्थिक दृष्टिकोण से वृषभ राशि वालों के लिए नवंबर का महीना ठीक रहेगा।
बारहवें भाव में राहुदेव का संचरण है। छठे भाव तुला राशि में ग्रहों का चतुर्ग्रही योग है। सूर्यदेव, बुधदेव, शुक्रदेव, केतुदेव छठे भाव में संचरण कर रहे हैं। शुक्रदेव और बुधदेव की युति से लक्ष्मी नारायण योग बन रहा है, वो छठे भाव में और सप्तम भाव दोनों भाव में बनेगा, क्योंकि 11 नवंबर को शुक्रदेव वृश्चिक राशि में आ जाएंगे और 13 नवंबर को वृश्चिक, बुधदेव वृश्चिक राशि में आ जाएंगे। तो पुनः शुक्रदेव और बुधदेव की युति लक्ष्मी नारायण का योग करेगी तो लाभ मिलेगा। कड़ी मेहनत कठिन परिश्रम जरूर है, लेकिन कड़ी मेहनत कठिन परिश्रम का उचित पारितोषिक आपको मिलेगा। भाग्य स्थान में विराजमान शनिदेव की पूर्ण तीसरी पूर्ण दृष्टि लाभ भाव पर है और बृहस्पति देव और शनिदेव का त्रिका संबंध भी है। इसके साथ ही सप्तम भाव जब सूर्यदेव शुक्रदेव की युति होगी, यानी 16 नवंबर से आर्थिक पक्ष में सुदृढ़ता और लाभ मिलेगा। घर में बरकत होगी, बचत होगी, व्यवसाय में लाभ प्राप्ति के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, अनावश्यक खर्चों से मुक्ति मिलेगी, बिगड़े हुए काम बनेंगे, मित्रों का सहयोग अच्छा रहेगा। छठे भाव में सूर्यदेव, शुक्रदेव, बुधदेव, केतुदेव का संचरण नौकरी के क्षेत्र में अनावश्यक परेशानी से मुक्ति का संकेत दे रहा है। अपने जूनियर, अपने सहकर्मियों के साथ कार्यस्थल पर आपका वर्चस्व बढ़ेगा। सरकारी नौकरी में यदि कार्यरत हैं आप तो समय पूर्णता आपको लाभ और सफलता का संकेत है। मनोनुकूल स्थान परिवर्तन, प्रमोशन और उन्नति का अवसर प्राप्त होंगे। बृहस्पति की पंचम दृष्टि तीसरे भाव पर है और नवम दृष्टि सप्तम भाव पर है, तो भाग्य आपके पक्ष में कर लेगा। उत्साह उमंग में वृद्धि होगी, आत्मबल बढ़ेगा, आर्थिक स्रोतों में बढ़ोतरी होगी, साथ साथ आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगी। इस समय एक से अधिक रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। आप प्रसिद्ध धन प्राप्ति के स्रोत खुलेंगे। आप प्रशासनिक अफसर हैं, आप राजनेता हैं, तो इस समय आपके लिए ठीक रहेगा। बस अपनी कार्यशैली में थोड़ा सा कूटनीति को जोड़ना होगा। राजनेताओं को इस समय कूटनीति का सहारा लेना पड़ेगा, बहुत जरूर, लेकिन अनीति नहीं, कूटनीति की बात कर रहा हूं। इस समय आप मानसिक क्षमताओं से परिपूर्ण रहेंगे, आपकी मानसिक क्षमता मजबूत होगी, कार्य क्षमता में बढ़ोतरी होगी, कार्य क्षेत्र में आय की बढ़ोतरी होगी, कारोबार में आसान कार्य सफलता की वजह से धन लाभ के एक से अधिक अवसर आपको प्राप्त होंगे। पूर्व में सभी अधूरे कार्य जो है वो पूरा करने का पूर्ण अवसर आज मिलेगा आपको। महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति होगी, आपका ध्यान आपके लक्ष्य पर होगा। नौकरी और कामकाज वालों के लिए समय अच्छा संकेत दे रहा है। मनोबल मजबूत, आत्मविश्वास में वृद्धि, आपकी कार्य क्षमता में वृद्धि, चुनौतियों से लड़ने के लिए आप पूरी तरह सक्षम रहेंगे। कामकाज को लेकर मनोनुकूल यात्राओं का योग, आपका मानसिक संतुलन थोड़ा सा ठीक रख ले तो कहीं कोई ज्यादा परेशानी नजर नहीं आ रही। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से नवंबर का महीना थोड़ा सा सावधानी का संकेत दे रहा है वृषभ राशि वालों। दूसरे भाव में वक्री मंगल इस बात का संकेत दे रहे हैं कि संबंधों में कड़वाहट हो सकती है आपकी वाणी और व्यवहार की वजह से, आपकी कार्यशैली की वजह से। पारिवारिक और सामाजिक रिश्तों में तल्खी न आए, वाणी और व्यवहार में मधुरता बहुत जरूरी है।
नहीं तो पारिवारिक वातावरण में अनावश्यक उठापटक का सामना करना पड़ेगा। पारिवारिक सदस्यों के आपसी तालमेल की कमी के कारण काम, कामकाज कारोबार पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। अनावश्यक वाद विवाद कानूनी मसलों का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन जीवन साथी का सहयोग अच्छा रहेगा और जीवन साथी का सहयोग पारिवारिक वातावरण को संतुलित करने में पूर्ण सहयोग आपको देगा। फिर भी एक बात बहुत जरूरी, नवंबर के महीने में जिस पर आपको ध्यान देना है कि आप परिवार का ध्यान पूरा रखें, परिवार के साथ बैठे, परिवार की सुने, उनकी आवश्यकताओं पर ध्यान दीजिए, क्योंकि ग्रह संचरण का संकेत इस बात का संकेत है कि कैरियर, कामकाज, व्यवसाय की वजह परिवार को समय नहीं दे पाएंगे और घर से बाहर ज्यादा रहेंगे, कम्युनिकेशन गैप आ जाएगा, तो मनमुटाव की संभावना स्वाभाविक है, क्योंकि आप ईमानदारी से मेहनत करते हैं, व्यस्त रहते हैं और तब कोई आपको टोक दे तो आपको गुस्सा तुरंत आ जाएगा। ऐसी अवस्था में वाणी पर तलखी नहीं आए, अपने आप का पर कंट्रोल बनाकर रखें और पारिवारिक वातावरण को संतुलित करने का प्रयास करें। वृषभ राशि वालों के लिए नवंबर के महीने स्वास्थ्य के मोर्चे में वक्री मंगल मिथुन राशि में संचरण कर रहे हैं और जब आप आपकी राशि में आ जाएंगे और उसके बाद राहुदेव आपके बारहवें भाव में और छठे भाव में सूर्यदेव बुधदेव का संचरण है। इस बात का संकेत मिल रहा है कि नवंबर महीने में स्वास्थ्य को लेकर चिंता है, चिकित्सा में लापरवाही नहीं करें। छोटी मोटी बीमारी बड़ा रूप ले सकती है, तुरंत चिकित्सा का सहारा लीजिए। अनावश्यक मानसिक तनाव, आलस्य, प्रमाद से दूर रहना चाहिए। मन में उमंग और उत्साह बना रहे, इसके लिए मॉर्निंग वॉक, ध्यान, योग, प्राणायाम का सहारा लेना चाहिए। फिर भी पेट दर्द, स्किन प्रॉब्लम, फोड़ा फुंसी, उच्च रक्तचाप और यूरिनल संबंधी कोई समस्या है तो तुरंत चिकित्सा का सहारा लीजिएगा। मौसम परिवर्तन हो रहा है, सर्दी जुकाम है तो तुरंत दवा लीजिए। चिकित्सा में कोई लापरवाही नहीं कीजिए और प्राकृतिक जीवन शैली अपनाइएगा। सावधानी बरते, दुर्घटना हो सकती, वाहन सावधानी से चलाइएगा। विशेष क्या है, किसी भी प्रकार की एलर्जी हो उसे नजरअंदाज नहीं करें, तुरंत चिकित्सा का सहारा लें। क्या उपाय करें? इस महीने एक नवंबर को ही प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक केसरिया रंग का धागा, उसमें थोड़ा सा केसर लगा दीजिए, थोड़ा सा कुमकुम, थोड़ी सी हल्दी, इष्ट देवता का ध्यान करके अपने गले में डालें। ये एक महीने धागा गले में रहना चाहिए। और इस महीने हर रोज नित्य कर्म स्नान उपरांत अपने पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए। ओम द्राम द्रीम द्राम श शुक्राय नमः। और इसके साथ साथ एक पाठ गजेंद्र मोक्ष स्तोत्र का जरूर सुने, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, वृषभ राशि वालों का जो ये राशिफल था, ये लग्न और चंद्र राशि दोनों पर आधारित था और ये राशिफल मेरे अनुभव का आंकलन है, मेरा कोई दबाव नहीं कि मेरी बात को आप माने। कोई भ्रम, कोई भय, न कोई भ्रांति नहीं, न विवाद, न तर्क। सेकंड ओपिनियन का अधिकार हमेशा मैंने आपको दिया। हाँ, प्रयास कर रहा हूं, मेहनत कर रहा हूं, प्रयास और मेहनत में कहीं भूल से भी भूल हो गई हो तो विनम्र भाव से दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूं। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।